खेरिश दुकानों से लाखों की वसूली करके लोट रहे वैपारी के मुनीम से लूट अवैध हतियार से किये दो फायर मुनीम से मार पीट कर भागे अग्याद बाइक सवार तीन लोग किराना वैपारी के मुनीम जितिंदर जादौन के साथ उस वक्त तीन बाइक सवार अग्याद बदमाशों ने लूट कर दी जब अग्रामिट छेत्रों से वसूल कर लाखोर रुपहले कर वापस आ रहा था गटनाशी उपर कोटा मार के कनापूर के पास की है जहां लूट की वारदात को अंजाम देते हुए पहले तो अग्यात आरोपियों ने अवैध हतियार से दो फायर किये और फिर मुनीम के साथ मार पेट कर उससे धक्का दे कर मौके से फरार हो गये सूशना मिले पर घटना इस्तल पर जिले के स्पी सहीत अतरिक्त पुलिस सदिक्षक SDP वा कोटवाली टियाई पहुचे जब उन्होंने मौके का मुआयना किया और फरियादी को उपचार के लिए जिला स्पताल भिजवाया फरियादी के मुताबित तीनों अंक्यात आरोपियों ने मुँपर गमच्छा बांधा हुआ था और चश्मा लगाया हुआ था साथ ही उनकी बाइक पलसर थी जो घटना के बाद तेज रफ्तार से वहां से भगा कर ले गए घटना देहात अनाशेतर की है जहां कोटवाली पुलिस भी मौके पर पहुची एवं सिस्टीवी फुटेज खंगाल कर आरोपियों की एवं बाइक की पहचान और ओक्त आरोपी की पहचान में पुलिस सिस्टीवी के माध्यम से जुट गई है दिहात अनाशेतर में यह घटना कोई पहली घटना नहीं है ऐसी ही कई बार वैपारियों के साथ बार दात हो संबाद्धा था गोविंद गर्ग के रिपो सब्सक्राइब करें अपर नमबर अस्पिटल में वो क्या नाम है जीते हैं बंटी उर्फ जीतें सिंजादोन यह हैं किसी बनिये की दुकान पर काम करते थे उसुली उसुली करते हैं यह उसुली का पईज़ा लेकर बता रहें कि हम हां रहे थे उनके बता है नुजार तो बता हुआ है उसमें एक डेलाक के करीवन रुपे थे और छुडा के ले गए हैं मैं घबला गया घिर गया मेरी कमर में चोट लग गए इसलिए मैं हिलाज को आया हूं यह बताया है उन्होंने कि वो लेके खातोली तरब भाग गये घोली की बता रहे हैं कि उन्होंने पहले गोली चला कर चला एक तो हम ढूखे करें हो गये एसा बताया है तो यह दर के बारे फिर हिसके बाद में मोटर साइकिल से गिर गया और इसके बाद आकर उठा लगे इसा ही इनो इनके कहन हुझा है यह वगवारा के यह घातोली लोड के हैं कहीं पेट्रोल पंप के पास टी झाल झाल